अगर आपने पोस्ट मैट्रिक का फॉर्म भर दिया है और फाइनल सबमिट भी कर दिए हैं, आपका बहुत जगह से अप्रूवल भी मिल चुका है और अगर आपको अभी तक आपके अकाउंट में पैसे नहीं आए हैं तो जेन्युइन तौर पे है कि आखिर आप सोच रहे होंगे कि आखिर पैसा स्कॉलरशिप का पोस्ट मैट्रिक का कब तक आएगा। हम आपको इस वीडियो में 100% बताएंगे कि आपका पैसा कब तक आएगा और या फिर एक एक्सपेक्टेड जो होता है कि कितने दिनों के अंदर पैसा पोस्ट मैट्रिक का आपके अकाउंट में आ जाता है, हम उसके ऊपर चर्चा करेंगे। साथ में आपको संपूर्ण जानकारी हम साझा करेंगे कि तकरीबन कितना दिन अगर आपका पेंडिंग जो है वो रहेगा और कितना दिन तक वो अप्रूवल आपको मिल जाता है, एक जो है आपको एक्सपेक्टेड बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इसी रिलेटेड अपडेट पाने के लिए। अभी हम देखिए पोस्ट मैट्रिक के Official website पे हैं, जहां से कि आप जो है ईबीसी और एसटी एससी के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं, अपना हर एक स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ अलग अलग जो है लिंक प्रोवाइड किया गया है। अगर आपको ये लिंक नहीं मिलता है तो सिंपली गूगल पर आना होगा, आपको लिखना होगा rock star education dot I N लिखिएगा तो आप सर्च कर लीजिएगा। जब आप सर्च कीजिएगा ये आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वेबसाइट खुल कर आएगा। यहाँ पे ऊपर पे ही बॉक्स बना हुआ है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का, ये एस सी एस टी के लिए है और ये बी सी ई बी सी के लिए। आप जिस भी कास्ट से आते हैं उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का आर्टिकल खुलकर आ जाएगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट लिंक देखने को मिलता है, जहाँ पे अलग-अलग जो है लिंक दिए हुए हैं। आप देख लेंगे अपने स्तर से आपको लॉगिन करना है तो यहाँ पे दे रखा है login in application for B C E B C student. Simply इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है लॉगिन हो जाएंगे कुछ इस प्रकार से। अब हम बात करेंगे सबसे पहले कि जो है अगर आप फाइनल सबमिट कर देते हैं तो आपको क्या-क्या देखना चाहिए कि मेरा क्या-क्या सही है, क्योंकि अगर आप इन चीज़ों को नहीं देखते हैं तो जेन्युइन तौर पे आप सबसे पहले जो है पैसा यानी कि स्कॉलरशिप का अमाउंट जो है आप अपने अकाउंट में नहीं ले पाएंगे। आपको इसको करने के लिए सबसे पहले वेरीफाई करवाने के लिए, सबसे पहले आपका जो है स्कॉलरशिप का पैसा पाने के लिए सबसे पहले आपको लॉगिन कर लेना है, जिसका लिंक हमने बता दिया कैसे आपको लॉगिन करना है। आना है यहाँ पे स्टेटस में आना है और देखना है कि आपका personal detail, photo status, document status और फाइनलाइज स्टेटस जो है वो डन है या नहीं। ये चारों चीज़ आपका डन होना चाहिए, आपके स्तर से करना है। ये आप इसमें किसी भी तरह का कोई भी आदमी इसमें इन्वॉल्व नहीं होगा। ये आपको जो भी करना है खुद से करवाना होगा या फिर करना होगा। जब ये आप फाइनल डन कर देते हैं, यानी फाइनल कर देते हैं, फाइनल सबमिट कर देते हैं, तब यहाँ से प्रक्रिया शुरू होती है कॉलेज की। आप पर यहाँ पे देखिए इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन है, जो कि इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन में क्या होता है, इंस्टीट्यूट आपका वेरीफाई करता है डाटा को। साथ में फिजिकल कमेटी भी है, ये भी आपके स्कूल कॉलेज के द्वारा ही किया जाएगा, यानी कि वहाँ ये देखता है कि जेन्युइन आप जो है जिस इस स्कूल में आपने या फिर इस कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है या फिर नहीं लिया है, अगर लिया है तो किस कोर्स में लिया है, अगर जिस कोर्स में आपने लिया है तो क्या उस कोर्स से रिलेटेड आपने पोस्ट मैट्रिक का फॉर्म भरा है या फिर नहीं भरा है, साथ में जो फी स्ट्रक्चर बना के दिया गया है वही आप इसमें फिल किए हैं या फिर नहीं किए हैं, साथ में आपका आप रेगुलर कॉलेज स्कूल इंस्टीट्यूट आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं, इन्हीं चीज़ों को देखा जाता है। अगर आपका वो डाटा वेरीफाई हो जाता है यानी कि मिलान हो जाता है डाटा आपका, तो यहाँ पे दोनों आपका अप्रूव कुछ इस प्रकार से ग्रीन हो जाएगा।
ये दोनों जब हो जाएगा तो क्या करना है, ये आ जाता है इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट मेकर के पास। यहाँ जब आपके पास आ जाएगा तो ये चीज़ जो है सबसे पहले इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट मेकर है, ये सबसे पहले आपके डिस्ट्रिक्ट का आपका जो इंस्टीट्यूट है उसका वेरिफिकेशन करती है कि क्या ये जो इंस्टीट्यूट है जेन्युइन है या नहीं, उस इंस्टीट्यूट में जेन्युइन जो है ये कोर्स अवेलेबल है या नहीं, ये इंस्टीट्यूट ये स्टूडेंट का नाम है या नहीं, साथ में क्या इस इंस्टीट्यूट का उसमें ये जो फ़ी स्ट्रक्चर बनाया गया है उतना फ़ी सही सलामत लिया जा रहा है या फिर नहीं लिया जा रहा है, क्योंकि आपको पता ही है कि प्राइवेट और सरकारी का अलग अलग फ़ी स्ट्रक्चर बनता है, तो उस तरह से वो चीज़ देखा जाता है। वो अगर सब कुछ सही पाया जाता है तो आपका इस दोनों जगह से वेरीफाई कर दिया जाएगा और ये वेरीफाई हो जाएगा तो आपका जो है होम डिस्ट्रिक्ट कमेटी के पास चला जाएगा। होम डिस्ट्रिक्ट सब कुछ को देख लेती है, एक बार फिर से पुनः देखती है सब कुछ को बारी बारी से, और उसके बाद आपको जो है मेरिट लिस्ट बना के जो है पीएफएमएस के पास भेज देती है। तब आपका बचता है यहाँ पे पेमेंट स्टेटस, जो कि आपको पेंडिंग बताता है। अगर आपका चारों ग्रीन भी हो जाएगा फिर भी यहाँ पे जो है आपको पेंडिंग बताएगा। उसके बाद जो है कुछ दिनों के बाद अप्रूवल जब ये चारों हो जाता है तो आपको क्या होगा कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पेमेंट लिखा हुआ। लेकिन जैसे ही आप पेमेंट लिखाएगा इसका मतलब है कि अब आप जो है आपके आधार सीडिंग से जितना भी डाटा है आपके अकाउंट से रिलेटेड वो वहाँ पे वेरीफाई हो रहा है पीएफएमएस के पास। पीएफएमएस जैसे ही आपका सारा डाटा डाटा वेरीफाई करता है तो यहाँ पे आपको लिखाएगा पेमेंट, और जैसे ही पेमेंट वहाँ से भेजेगा तो लिखेगा रेडी फॉर पेमेंट, वहाँ पे यहाँ पे लिखा जाएगा। अभी हम आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाते हैं जो कि हमारे पास अवेलेबल है। ये एक डेमो के रूप में है एक स्टूडेंट का, जो कि एकेडमिक ईयर बाईस तेईस के लिए देख सकते हैं। इनका इंस्टीट्यूट वेरीफाई कर दिया है, फिजिकल कमेटी वेरीफाई कर चुका है, डिस्ट्रिक्ट मेकर वेरीफाई कर चुका है, साथ में इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट चेकर भी वेरीफाई कर चुका है और इसका मेरिट लिस्ट में नाम भी बन के नहीं अप्रूव है। और साथ में पेमेंट के जगह पे जो है देख ही सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है पेमेंट, यानी कि जो है अब इसका पीएफएमएस के पोर्टल पर जो है इनके बैंक अकाउंट से रिलेटेड जितने भी कार्य हैं यानी कि वेरिफिकेशन है वो चल रहा है। जैसे यह चलेगा तो यहाँ पे सेंड टू पेमेंट लिखा जाएगा। उसके जैसे ही सेंड टू पेमेंट लिखा आएगा तो क्या होगा, इससे क्या होगा कि इसका पेमेंट जो है दो चार दस दिन के अंदर इनके अकाउंट में स्थानांतरित कर दी जाएगी। अब रही बात कि ये जो है आखिर कब तक जो है ये वेरीफाई होता है। आमतौर पे देखा जाए एक एक्सपेक्टेड बता दें आपको तो तकरीबन 90 डेज़ यानी 90 दिनों के अंदर ये सारी प्रक्रियाएँ होनी होती है। लेकिन इसका कोई लिमिटेड नहीं है, क्योंकि आपको पता ही है कि इसका जब फॉर्म भरने का कोई डेट फिक्स नहीं होता है तो इसका अप्रूवल है यानी कि यानी कि वेरिफिकेशन का क्या ही डेट रहेगा। आपको पता है कि डेट तीस नौ दो हज़ार तेईस रखा गया था भरने का फॉर्म, या अभी भी फॉर्म सबमिट हो रहा है, रजिस्ट्रेशन हो रहा है, कुछ ना कुछ होता रहता है और इसका डेट जो है आम तौर पे एक्सपेक्टेड यानी कि एक्सटेंड होता ही रहता है, बढ़ता ही रहता है। लेकिन हम आपको चीज़ आपको क्लियर कर दें कि यहाँ क्या है, एक सीन आपको दिखा दे रहे हैं। जब भी आप फॉर्म को सबमिट कीजिए तो सबसे पहले आपको इन चारों को देख लेना है कि जेन्युइन तौर पे आपका ये वेरीफाई हुआ, ये जो डन है कि नहीं। अगर ये डन है तो सबसे पहले आपको इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन और फिजिकल कमेटी वेरिफिकेशन जो है आपको करवा लेना है अपने पर जाके। हम आपको चीज़ क्लियर बता दें कि ये जो है अगर आपका, अगर आप यहाँ नहीं हैं तो यहाँ पे दिया रहता है नोडल ऑफिसर का नाम, साथ में जो है उनका ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर भी। तो आप जिस भी कॉलेज इंस्टीट्यूट से होंगे उनका यहाँ पे दिखेगा। ऐसा नहीं कि आप इन पर कॉल करने लग जाइएगा, ऐसा नहीं करना है।
आपको देख लेना है कि आप जैसे अपने पोर्टल पे लॉगिन होंगे तो आपको यहाँ पे आपके इंस्टीट्यूट का नोडल ऑफिसर का नाम यहाँ पे और mobile number, email ID show हो जाएगा। तो उसी आधार पे जो है आपको जो है उसका नंबर निकाल के कॉल करके आराम से प्यार से कहिएगा सर कि मेरा डाटा मैच कर लीजिए और हमें वेरीफाई कर दीजिए। जो दो जगह से वेरीफाई जब हो जाएगा तो ये जो है ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाता है और यहाँ के बाद जो है प्रक्रिया ट्रांसफ़र यहाँ पे होती है। तो ये सही सब यही सारी प्रक्रियाएँ हैं। और बाद वही रही बात पेमेंट कब आएगा, तो जब तक ये चारों आपका अप्रूवल नहीं होता है, अप्रूवल होगा, मेरिट लिस्ट बनेगा, मेरिट बनने के बाद जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है स्क्रीनशॉट पे, इस तरह से जो है आपका पांच जगह वेरीफाई होता है। देख सकते हैं यहाँ पे अप्रूव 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 रहेगा और जैसे ही अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ पे पेमेंट जो है पेंडिंग के जगह पे, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे अभी पेंडिंग दिखा रहा होगा, पेमेंट एड्रेस में दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं देखिए पेमेंट जो है यहाँ पेमेंट लिखा हुआ है, लेकिन जैसे ही pms को वेरीफाई करेगा तो उसके जो है यहाँ पे पेमेंट लिखा जाएगा और जैसे ही वेरीफाई करके पेमेंट वहाँ से सेंड करेगा तो वहाँ से लिखा जाएगा सेंड टू पेमेंट यहाँ पे, और इसका मतलब है कि उसके आपके दो चार दिन के बाद आपके अकाउंट में जो है Bihar Post Matric का जो है पैसा आपके अकाउंट पर स्थानांतरित कर दी जाएगी। तो इस तरह से जो है आप देख सकते हैं यही इसकी प्रक्रिया आई थी। साथ में आपको मैंने बता दिया, आपको जो भी मैंने डाउट्स होंगे आपके मेरे द्वारा आप समझ गए होंगे, अदरवाइज़ आप टेंशन नहीं लें। पैसा जो है बिहार सरकार है आपको दे ही देगा और थोड़ा सा उम्मीद तो आपको बनाना ही पड़ेगा क्योंकि ये बिहार सरकार का है, थोड़ा बहुत लेट होता ही है और जब इसका फॉर्म का कोई लास्ट डेट का सीमित नहीं है तो ये पैसा कब आएगा ये सीमित, लेकिन हाँ कोई सीमित की जो आप टाइमिंग का छोड़ दीजिए, लेकिन पहले आप जो भी अप्रूवल की प्रक्रियाएँ होती है उस पर ध्यान दें, ऐसा नहीं कि कहीं से रिजेक्ट हो जाए। इन चीज़ों को बार बार लॉगिन करके देखते रहना है। लॉगिन करने के लिए आपको मैंने बता ही दिया कि आपको जाके गूगल से जाके rock star education dot I N लिखना है, वहाँ से आप जाके लॉगिन हो सकते हैं। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए बने रहिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।